ओम शांति। आज हम मीठे बाबा के 4 मार्च 2024 के मीठे महावाक्य सुनेंगे। प्यारे बाबा आज हम बच्चों को कहते हैं, मीठे बच्चे तुम रॉयल कुल के रॉयल स्टूडेंट हो, तुम्हारी चलन बहुत रॉयल होनी चाहिए, तभी बाप का शो कर सकेंगे। बाबा रूप बसंत की कहानी सुनाते हैं ना कि वनवास में चले गए, लेकिन उसके बाद भी चलन से मालूम पड़ता था कि ये साधारण नहीं है, ये तो राज घराने के लगते हैं, ये तो कोई प्रिंस लगते हैं। ऐसे ही बाबा कहते कि वो तो साधारण देहधारी राजा के बच्चे, लेकिन हम तो राजाओं का राजा बनाने वाले के बच्चे हैं। तो हमारी हमारी चलन ऐसे रॉयल होनी चाहिए कि उस रॉयल चलन से बाप का शो हो सके। प्रश्न है, विनाश के समय अंतिम पेपर में पास कौन होगा और उसके लिए पुरुषार्थ क्या है? तो बाबा कहते अंतिम पेपर में पास वही हो सकता है जिसे बाप के सिवाय पुरानी दुनिया की कोई भी चीज़ याद ना आए। कोई भी चीज़ में ये देह, देह के संबंध, प्राप्तियाँ सब कुछ आ जाता है। तो बाबा कहते अंतिम पेपर में पास, अंतमति सोगति किसकी होगी? जिसको एक बाबा के सिवाय और कोई भी याद ना आए। बाबा कहते उसके लिए पुरुषार्थ क्या है? इसके लिए बेहद की सारी दुनिया से ममत्व निकल जाए, भाई भाई की पक्की अवस्था हो, देह अभिमान टूटा हुआ हो। तो पुरुषार्थ क्या करना है? सारी पुरानी दुनिया से ममत्व निकालना है, भाई भाई की पक्की दृष्टि बनानी है और देह अभिमान टूटा हुआ हो। कर रहे हैं ऐसा पुरुषार्थ, क्योंकि अंतिम पेपर तो बहुत नज़दीक है। पुरुषार्थ किया होगा तो अंतिम पेपर में पास होंगे। ओम शांति। बच्चों को सदैव ये नशा रहना चाहिए कि हम कितने रॉयल स्टूडेंट्स हैं।
बेहद का मालिक हमको पढ़ा रहे हैं। तुम कितने ऊंच कुल के रॉयल स्टूडेंट हो। कौन सा कुल है हमारा? बिल्कुल ईश्वरीय कुल। और ऐसे रॉयल स्टूडेंट जिनको वो पढ़ा रहे हैं जो राजाओं का राजा बनाते हैं। तो रॉयल स्टूडेंट के चलन भी रॉयल चाहिए, तभी बाप का शो करेंगे। क्योंकि कोई भी मनुष्य हमें देखता है तो उसे हमारा पुरुषार्थ या हमारी अवस्था नहीं दिखाई देती, हमारी चलन देखते हैं। तो हमारी चलन ऐसी रॉयल हो कि हम बाप का शो कर सकें। तुम विश्व में शांति स्थापन करने के निमित्त बने हुए हो श्रीमत पर। बाबा कहते हैं हम जो एक एक कदम श्रीमत पर चलते हैं उससे हम क्या कर रहे हैं? विश्व में शांति स्थापन कर रहे हैं। तुमको शांति की प्राइस मिलती है, है ना? और प्राइस बिना पुरुषार्थ के तो नहीं मिलती। तो क्योंकि हम विश्व में शांति स्थापन कर रहे हैं तो फिर उस शांति की विश्व में हमें पद मिलता है, यही हमारी प्राइस है। वो भी एक जन्म के लिए नहीं, जन्म जन्मांतर के लिए मिलती है। बच्चे बाप का शुक्रिया क्या मानेंगे? बाप आपे ही आकर हाथ में बहिश्त देते हैं, है ना? बाबा कहते कि कोई शुक्रिया की भी बात नहीं है, बाबा तो जैसे गिफ्ट देते हैं, आप ही आते हैं और हथेली पर बहिश्त देते हैं। अब हथेली पर बहिश्त भी बहुत सुंदर बात है, हाथ कर्म की निशानी होती है। तो बाबा हमें बहिश्त में जाने के कर्म सिखलाते हैं। बच्चों को पता था क्या कि बाप ये आकर देंगे? हमें तो बाबा वो देते हैं जो हमें मांगना भी नहीं आता था। अब बाप कहते हैं मीठे बच्चे मुझे याद करो। याद के लिए क्यों कहते हैं? क्योंकि इस याद से ही विकर्म विनाश होने हैं। बाबा हमें चार सब्जेक्ट सिखाते हैं, ज्ञान, याद, धारणा, सेवा। और याद की सब्जेक्ट का महत्व क्या है? याद से विकर्म विनाश होते हैं। बेहद की बाप की पहचान मिली और निश्चय हुआ। बाबा कहते हैं कि जब आत्मा को अपने बेहद के बाप की पहचान मिलती है तो आत्मा पहचान जाती है कि यही मेरा बाबा है और निश्चय हो जाता। तकलीफ़ की कोई बात नहीं है। भक्ति मार्ग में बाबा बाबा करते रहते हैं, है ना, भोले बाबा कहते हैं। ज़रूर बाप से कुछ वर्षा मिलेगा, अब बाप है तो कुछ तो वर्षा मिलना चाहिए। बाप और वर्षा तो एक साथ होते हैं ना। तुम्हें पुरुषार्थ की मार्जिन भी है, है ना। बाबा कहते हैं तुम्हें पुरुषार्थ की मार्जिन भी है, क्योंकि तब तो समय बहुत था। अभी भी बाबा कहते हैं चलो थोड़ा बहुत मार्जिन तो अभी भी है, अभी भी विनाश लीला शुरू नहीं हुई है, तो पुरुषार्थ करने की मार्जिन है। जितना श्रीमत पर पुरुषार्थ करेंगे उतना ऊंच पद मिलेगा। बाबा कहते बाप, टीचर और सतगुरु तीनों की श्रीमत मिलती है, है ना। आज इस पर विचार करना, बाप रूप से कैसे श्रीमत मिलती है, टीचर रूप से कैसे श्रीमत मिलती है और सतगुरु की श्रीमत कैसे होती है, है ना। क्योंकि बाबा कहते वर्षा लेने के लिए भी श्रीमत देते हैं बाबा, ऊंच पद पाने के लिए भी श्रीमत देते हैं और फिर मुक्ति, जीवन मुक्ति का अधिकारी बनने के लिए भी श्रीमत देते हैं। तो बाप रूप से, टीचर रूप से, सतगुरु रूप से बाबा श्रीमत देते हैं। उस मत पर चलना है और रहना भी अपने घर में है। मत पर चलने में ही विघ्न पड़ते हैं, है ना। क्योंकि माया भी खड़ी है, बाबा की श्रीमत पर चले तो भाग्य बन जाए, लेकिन पुराने पापों का बोझ भी तो है ना। तो माया भी एकदम सामना करती है और विघ्न डालती है। माया का पहला विघ्न है ही देह अभिमान, है ना। माया कभी इंद्रियों के रस में फंसा देगी, कभी देह के आकर्षण, कभी संबंधों में लगाव, कभी है ना कोई और मनुष्य मत, कभी वस्तुओं प्राप्तियों में उलझा देगी। तो देह अभिमान जो है या देह के धर्मों की तरफ आकर्षण हो जाएगी। तो बाबा कहते हैं देह अभिमान जो है ये श्रीमत पर चलने नहीं देता। वरना बात तो बड़ी सहज है, श्रीमत पर चलना है, बाबा को याद करना है और भाग्य बनाना है। लेकिन सोचो माया इसमें कितना हमें विघ्न डालती है। तो बाबा कहते हैं माया का पहला विघ्न है ही देह अभिमान। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझो, फिर क्यों नहीं श्रीमत को मानते हो। लेकिन आत्म लेकिन माया क्या करेगी, हमें देह और देह के संबंध और धर्मों में उलझा देगी। तो आत्मा है ये भूल ही जाता। आत्मा है तो लक्ष्य बिल्कुल क्लियर है, बाप को याद कर वर्षा पाना है। लेकिन आत्मा है यही भूल जाता है, देह अभिमान आ जाता है। तो बाबा कहते, बच्चे कहते हम कोशिश तो करते हैं परंतु माया करने नहीं देती।
बच्चे समझते हैं पढ़ाई में खास पुरुषार्थ ज़रूर चाहिए, है ना। पहले पहले तो आते हैं तो सोचते हैं विश्व महाराजन बनना क्या मासी का घर है, लेकिन धीरे धीरे समझ में आता है कि नहीं, इसमें खास पुरुषार्थ तो ज़रूर चाहिए। जो अच्छे बच्चे हैं उनको Follow करना चाहिए, है ना, क्योंकि ब्राह्मण परिवार तो बहुत बड़ा है और बाबा कहते सारी राजधानी यहीं से बननी है, तो हर प्रकार के बच्चे हैं। तो बाबा कहते किनको देखो किनको Follow करो, जो अच्छे पुरुषार्थी हैं। उसमें भी बाबा कहते जिनको सर्टिफिकेट मिल गया है नंबर वन ब्रह्मा बाबा को, उनको Follow करो। सभी यही पुरुषार्थ करते हैं कि हम बाप से ऊंच वर्षा ले लेवें। कांटे से फूल बनने के लिए याद की बहुत ज़रूरत है, है ना। याद की सब्जेक्ट को बिल्कुल हल्का नहीं करना है। याद से ही बुद्धि का ताला खुलता है, याद से ही विकर्म विनाश होते हैं, याद से ही धारणा भी ज्ञान की होती है। इसलिए बाबा कहते हैं याद से, याद की सब्जेक्ट पर बहुत अटेंशन देना। पांच विकारों के कांटे निकल जाए तो फूल बन जाएंगे ना, वो निकलेंगे योग बल से। कई बच्चे सोचते हैं फलाना ऐसे चला गया, शायद हम भी चले जाएं, है ना। किसी के अकाल मृत्यु देखते हैं तो सोचते हैं ये देखो कैसे, है ना, जिस खासकर जब शरीर छूटता है तो एकदम से सोचते हैं देखो सभी को एक दिन ऐसे चले जाना है, संकल्प चलते हैं। लेकिन बाबा कहते कि ये संकल्प नहीं चलाने हैं कि हम भी ऐसे अचानक ना चले जाएं। ये संकल्प चलाने हैं कि अब हमें ऐसा पुरुषार्थ करना है कि अंत में जब शरीर छूटे, कभी भी कल भी छूटे, तो भी हमारी अवस्था ऐसी हो कि हम अंतवते सोगति को पाएं। तो बाबा कहते हैं लेकिन उसे देख फिर पुरुषार्थ करना चाहिए ना। जब समझ आता है कि शरीर कभी भी छूट सकता है तो प्रेरणा लेकर पुरुषार्थ करना है। शरीर छोड़े तो बाबा की याद हो, वशीकरण मंत्र याद हो, वशीकरण मंत्र मन मना भव, और कुछ भी याद ना हो सिवाय एक बाप के, तब प्राण तन से निकले। तो ये नहीं सोचना कब शरीर छूटेगा, ये सोचना है कि जब भी छूटे, अभी भी छूटे, तो भी अवस्था ऐसी हो जो एक बाबा ही याद रहे। बाबा बस हम आपके पास आए कि आए। ऐसे बाबा को याद करने से आत्मा में जो किचड़ा भरा हुआ होगा वो सब भस्म हो जाएगा। बाबा की किरणों में इतनी शक्ति है, बाबा की याद में इतनी शक्ति है, जैसे लाइट से जर्म्स मर जाते हैं ना, ऐसे बाबा की याद की किरणों से सारा किचड़ा भस्म हो जाता है।
आत्मा में है तो शरीर में भी कहेंगे, है ना। बाबा कहते आत्मा में किचड़ा है तो शरीर में भी है। जन्म जन्मांतर का किचड़ा है वो सारा जलना है। किचड़ा भी क्या, पूरा जन्म जन्मांतर का, तिरसठ जन्म का। जब तुम्हारा किचड़ा सारा जल जाए तब दुनिया भी साफ हो जाए। देखो कितने सुंदर बाबा हमें आध्यात्मिक नियम समझाते हैं। बच्चों के अंदर का किचड़ा भस्म हुआ तो सारी दुनिया पवित्र हो जाएगी। इस दुनिया को सिर्फ हम बच्चों की संपूर्ण पवित्रता चाहिए, उतना मिनिमम हुआ तो विश्व पवित्र हो जाएगी। दुनिया से सारा किचड़ा निकालना तुम्हारे लिए है ना, निकलना है तुम्हारे लिए, क्योंकि जब हम संपूर्ण बन जाएंगे तो हमें पद मिलना चाहिए, तो हमारे लिए प्रकृति तैयार हो जाएगी। तुम्हें सिर्फ अपना किचड़ा नहीं साफ करना है, सभी का किचड़ा साफ करना है। लेकिन अपना किचड़ा साफ करने से ये सारा किचड़ा साफ हो जाएगा। बाबा को बुलाते ही हैं कि बाबा आकर इस दुनिया के किचड़े को साफ करो, सारे विश्व को पवित्र बनाओ। किसके लिए? उस पवित्र दुनिया में तुम बच्चे ही तो पहले पहले राज्य करने आते हो ना। तो बाबा कहते हैं जो नई विश्व आएगी ये किसके लिए? पवित्र सृष्टि किसके लिए बनेगी? हम बच्चों के लिए। तो बाप तुम्हारे लिए तुम्हारे देश में आए हैं, है ना। बाबा तो सिर्फ हमारे लिए आए हैं, बाबा थोड़ी सतयुग में राज्य करेंगे। बाबा हमें श्रीमत देते हैं जिस पर चलकर हम पावन बनते हैं, विश्व पावन बनते हैं, तो हम ही उस विश्व में राज्य करते हैं। भक्ति और ज्ञान में बहुत फर्क है। भक्ति के कितने अच्छे अच्छे गीत गाते हैं, परंतु किसका कल्याण नहीं करते हैं। कल्याण तो है ही अपने स्वधर्म में टिकने में और बाप को याद करने में। और ये बातें तो भक्ति में मालूम ही नहीं होती कि अपने को आत्मा कैसे समझना है, स्वधर्म में कैसे टिकना, या बाप का परिचय ही नहीं तो याद कैसे हो। तो बाबा कहते कल्याण की विधि राजयोग तो बाबा आते ही सिखाते हैं, उससे पहले तो विधि ही नहीं मालूम। तो कितने भी गीत कीर्तन भजन करते हैं लेकिन उससे कल्याण नहीं होता। तुम्हारा याद करना ऐसा ही है जैसे लाइट हाउस फिरता है। स्वदर्शन को ही लाइट हाउस कहते हैं, है ना। लाइट हाउस फिरना माना स्वदर्शन चक्र जैसे जैसे फिरता है बुद्धि में तो हमारी अवस्था कैसी हो जाती, लाइट हाउस की अवस्था, जो अपने स्थान पर स्थित है लेकिन अनेकों को जैसे दिशा दे रहा है।
तुम बच्चे दिल अंदर समझते हो, बाप दादा से हमें स्वर्ग का वर्षा मिलना है। ये है ही सत्य नारायण की कथा। ये जो हम सुन रहे हैं, ये पढ़ाई क्या है? सत्य नारायण की कथा। इससे बनना ही है नर से नारायण। नर से नारायण बनने की बाप समझाते हैं, तुम्हारी आत्मा जो तमो प्रधान बनी है, बाबा कहते हैं उनको सतो प्रधान बनना है। सोचो कहाँ तमो प्रधान और कहाँ सतो प्रधान। लेकिन बाबा है और बाबा इतनी सटीक और शक्तिशाली विधि बता रहे हैं। स्वधर्म में टिक बाबा को याद कर, स्वदर्शन चक्र फिराकर, श्रीमत पर चलकर एक जन्म में ही हम तमो प्रधान से सतो प्रधान बन जाते। सतयुग में सतो प्रधान थे, अब फिर सतो प्रधान बनाने बाप आया है। बाप कहते मुझे याद करने से ही तुम सतो प्रधान बन जाएंगे। बाप ने ही गीता सुनाई थी, अब तो मनुष्य सुनाते हैं, कितना फर्क हो गया है ना। सोचो, एक होता है भगवान गीता सुना रहे हैं, भगवान के मुख से भगवानुवाद सुनना, और फिर मनुष्यों के मुख से वो गीता सुनना, कितना अंतर है। भगवान तो भगवान है, वही मनुष्य से देवता बनाते हैं। इसीलिए गीता तो पढ़ते हैं दो युगों तक, लेकिन उससे मनुष्य से देवता नहीं बनते। अभी डायरेक्ट जब बाबा आते हैं तभी बनते। नई दुनिया में है ही पवित्र देवताएं, बेहद का बाप है ही नई दुनिया का वर्षा देने वाला। बाप को याद करते रहो तो अंत मते सो गति हो जाएगी। तुम जानते हो बाप आते हैं संगम युग पर पुरुषोत्तम बनाने के लिए। अब ये चौरासी का चक्र पूरा होता है, फिर शुरू होगा, है ना। अब तो बुद्धि में सारा राज है, आने वाली सृष्टि भी एकदम नजर आती है कि कैसे अब चक्र को दोबारा फिरना है। ये भी खुशी होनी चाहिए। प्रदर्शनी में जो लोग आते हैं उनको भी पहले शिव बाबा के चित्र के सामने लाकर खड़ा करो। बाबा कहते हैं ना, पहले पहले तो अल्फ पर निश्चय चाहिए। बाप कहते हैं मुझे याद करने से तुम ये बन जाएंगे, है ना। तो पहले बाबा को, फिर वर्षे का चित्र लक्ष्मी नारायण एम ऑब्जेक्ट के चित्र पर ले जाओ कि बाबा को याद करने से ये बनेंगे। फादर से वर्षा ही सतयुग का मिलता है। भारत सतयुग था, अब नहीं है, फिर बनना है। देखो कब से गाते आते हैं, तुम मात पिता हम बालक तेरे, तुम्हारी कृपा से सुख घनेरे। लेकिन कभी बुद्धि में नहीं आता था कि वो मात पिता है तो वर्षा क्यों नहीं देता, है ना। बाबा कहते हैं मुझसे तुम्हें सतयुग का वर्षा मिलता है।
भारत सतयुग था, अब नहीं है, फिर बनना है। इसलिए बाप और बादशाही को याद करो तो अंतमति सोगति हो जाएगी। ये है सच्चा बाप, है ना, सच्चा बाप जो सच्चा वर्षा, अविनाशी वर्षा देते हैं। इनके बच्चे बनने से तुम सचखंड के मालिक बन जाएंगे। पहले पहले अल्फ को पक्का कराओ, अल्फ बाबा और बे बादशाही। बाप को याद करो तो याद से ही विकर्म विनाश होंगे और तुम स्वर्ग में चले जाएंगे। कितना सहज है। जन्म जन्मांतर भक्ति की बातें सुनते सुनते बुद्धि को माया का ताला लग गया है, है ना। भक्ति में क्या कहते हैं, पतितों को पतित पने का सुख दो, है ना, या दान पुण्य करो, या भक्ति में कहेंगे जब तब तीर्थ करो, शास्त्र पढ़ो, व्रत रखो, तो उससे तुम्हारी गति सदगति होगी। लेकिन बाबा कहते ऐसा नहीं है। अपने को आत्मा समझ बाबा को याद करे, वर्षे को याद करे, श्रीमत पर चले, दैवी गुण धारण करे और विश्व को पावन बनाने की सेवा करे तो सतयुग में जाएंगे। तो बाबा कहते बाप आकर चाबी से ताला खोलते हैं, है ना। चाबी कौन सी है? बाबा चाबी देते हैं, है ना, मन मना भव की चाबी। जितना बाबा को याद करते हैं ताला खुलता है। इस समय सभी के कान जैसे बंद हैं, क्योंकि जो मनुष्य मत के पत्थर पड़े हुए हैं ना कान में, उससे कान बंद हो गए हैं। पत्थर बुद्धि है। तुम लिखते भी हो, शिव बाबा याद है, स्वर्ग का वर्षा याद है, बादशाही याद करने से मुख मीठा तो होगा ना, है ना। अपनी नई दुनिया को, राजधानी को याद करने से, बादशाही को याद करने से मुख मीठा हो जाता है। कितना अच्छा लगता है, सुख मिलता है ना, सोच कर ही जैसे रोमांच खड़े हो जाते हैं। बाप कहते मैं तुम बच्चों का कितना उपकार करता हूँ, तुम तो अपकार ही करते आए हो, हमने तो बाबा की भी ग्लानि ही की। वो भी ड्रामा में नोंद है, किसका दोष नहीं है, है ना। बाबा बताकर देखो बच्चों को कितना कंफर्ट करते हैं कि चलो तुम्हारा दोष नहीं है। तुम बच्चों की मिशन है ही पत्थर बुद्धियों को पारस बुद्धि अथवा कांटों को फूल बनाने के लिए, है ना। सारी जो मनुष्य मत भरी पड़ी है जिससे पत्थर बुद्धि हो गए, उसको निकाल कर श्रीमत समझाना, पारस बुद्धि बनाना, ये हमारी मिशन है। ये मिशन तुम्हारी चालू है। सब एक दो को कांटों से फूल बना रहे हो, उन्हों को भी ऐसा बनाने वाला ज़रूर किंग फ्लावर होगा, है ना। बाबा कहते किंग फ्लावर ही तो अपने खुशबू और रंग से दूसरे को भी प्रभाव डाल सकता।
स्वर्ग की स्थापना करने वाला अथवा फूलों का बगीचा बनाने वाला एक ही बाप है। तुम हो खुदाई खिदमतगार। हम भी बाबा से सब कुछ लेकर देते हैं। मुख्य बात तो है बाबा की और उन बच्चों की महिमा है जो बाबा की श्रीमत पर चल योगयुक्त हो विश्व का कल्याण करते हैं। तमो प्रधान को सतो प्रधान बनाना ये खिदमत है और कोई तकलीफ नहीं देते हैं। समझाना भी बहुत सहज है। कलयुग में है ही तमो प्रधान। अगर कलयुग की आयु बढ़ा देंगे तो और ही तमो प्रधान बनेंगे, है ना। कई सोचते विनाश ना हो तो और क्या होगा, और ही तमो प्रधान बनेंगे, दुखी होंगे। तुम जानते हो अब हमको फूल बनाने वाला बाप आया है। कांटा बनाना रावण का काम है। रावण देखो हमें कैसे मोह के कीड़े, विकारी कीड़े बना देता है और बाबा हमें कैसे एक एक चीज़ से छुड़ा कर सतो प्रधान बनाते हैं। फूल बाप बनाते हैं। जिसको शिव बाबा याद है उनको ज़रूर स्वर्ग भी याद होगा, क्योंकि बाबा को याद करने से वर्षे की मिठास मुख में आ जाती है। प्रभात फेरी जब निकालते हो तो उसमें भी दिखाओ कि हम प्रजापिता ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ भारत पर इन लक्ष्मी नारायण का राज्य स्थापन कर रहे हैं, है ना। प्रभात फेरी में भी लक्ष्मी नारायण का अच्छा ट्रांसलाइट का चित्र होना चाहिए और सबको ये संदेश देना है कि हम श्रीमत पर ये लक्ष्मी नारायण का राज्य स्थापन कर रहे हैं। हम ब्राह्मण सो देवता बनते हैं, देवता सो फिर क्षत्रिय सो वैश्य सो शूद्र सो ब्राह्मण, ये बाजोली है, है ना, चक्र है। इसको समझाना बहुत सहज है। हम ब्राह्मण हैं, ब्राह्मण माना शिववंशी ब्रह्मा मुख वंशावली। ब्राह्मणों को चोटी होती है ना, तुम भी समझते हो हमने चौरासी का चक्र पूरा किया। बच्चों को कितनी अच्छी नॉलेज मिलती है और सब है भक्ति। बाबा कहते हैं नॉलेज के सिवाय सब कुछ भक्ति है। ज्ञान एक बाप ही सुनाते हैं, सर्व का सदगति दाता एक बाप ही है, है ना। बाबा ही बाप, टीचर, सतगुरु है। बाबा ही ocean of knowledge, ocean of purity, ocean of love है। बाबा ही सर्व शक्तियों के सागर हैं। तो बाबा कहते बाकी तो सब भक्ति है। पुरुषोत्तम संगम युग भी एक ही है। उत्तम पुरुष बनने का, मनुष्य से देवता बनने का ये एक ही समय है। इस समय बाप तुम बच्चों को पढ़ाते हैं। देखो ये युग, ये पिता, ये पालना, ये पढ़ाई सारे कल्प में एक बार आती है। तो इस समय पर और इधर उधर नहीं देखना है, कोई माया में नहीं फंसना है, अपनी तकदीर को लकीर नहीं लगानी है।
भक्ति में फिर यादगार चलता है ना, सब कुछ इस समय होता है। बाकी तो द्वापर युग से सिर्फ यादगार है। इस समय के कर्मों, कर्तव्यों, चरित्रों का गायन, पूजन, सिमरन चलता है। बाप ने तुम बच्चों को रास्ता बताया है कि ये पुरुषार्थ करने से तुम ये वर्षा ले सकते हो। कितनी सहज बात है। बस बाबा जो पुरुषार्थ सिखाते हैं वो करने से हम मनुष्य से देवता बन सकते हैं। ये पढ़ाई बहुत सहज है, नर से नारायण बनने की पढ़ाई है। कथा कहना रॉन्ग है, ये कोई कथा नहीं है, ये तो पढ़ाई है। पढ़ाई से पद मिलता है। कथा तो बस सुना, सतवचन महाराज कहा, बस उठ गए। क्योंकि कथा में एम ऑब्जेक्ट नहीं होती, पढ़ाई में एम ऑब्जेक्ट है। कौन पढ़ाते? ज्ञान सागर। बाप कहते मैं आकर तुम्हारी रत्नों से झोली भरता हूँ। बाबा कहते एक एक रतन धारण हुआ ना तो माला माल बन जाएंगे। बेहद के बाप से तुम प्रश्न क्या पूछेंगे? बाबा तो हमें वो देते हैं जो मांगना नहीं आता था, वो उन प्रश्नों का उत्तर देते हैं जो पूछने नहीं आते थे। इस समय सब है पत्थर बुद्धि, है ना। पत्थर बुद्धि वाले क्या प्रश्न ऐसा पूछेंगे बाबा से? रावण को ही नहीं जानते। तुमको अब अक्ल मिलता है पूछने के लिए। जब बुद्धि का ताला खुलता है ना तो प्रश्न भी अच्छे पूछते हैं। मनुष्यों से पूछो आखिर रावण है कौन, कब से इनका जन्म हुआ? सोचो ऐसे प्रश्न कोई नहीं पूछता। रावण है कौन, कब से जन्म हुआ, हर साल क्यों जलाते हैं और क्यों बड़ा बनाते हैं? अगर जला दिया तो फिर अगले साल बड़ा क्यों बनाते हैं, है ना। कब से जलाते हो? कहेंगे अनादि है। तुम अनेक प्रकार के प्रश्न पूछ सकते हो। पूछो ये लक्ष्मी नारायण अभी कहाँ है, ये श्री राम सीता कहाँ है अभी, है ना। तो बाबा कहते वो भी समय आएगा तो पूछेंगे, कोई रेस्पॉन्स कर नहीं सकेंगे। तुम्हारी आत्मा याद की यात्रा में तत्पर हो जाएगी। अब बाप अब अपने से पूछो, हम सतो प्रधान बने हैं, बन गए गोल्डन एजेड। दिल गवाही देती है, है ना। दूसरा तो सर्टिफिकेट बाद में देगा। अपने आप से पूछो, स्वयं का स्वयं को सर्टिफिकेट है कि सतो प्रधान बन गए हैं। अभी कर्मातीत अवस्था तो हुई नहीं है, होनी है। इस समय तुम बहुत थोड़े हो, इसीलिए तुम्हारी कोई सुनते नहीं है, है ना। अभी तो काफ़ी हो गए हैं, अभी सुनने भी लगे हैं। और तुम्हारी बात ही न्यारी है, इतनी नई बात सुनते हैं ना तो एकदम से हजम नहीं होती उनको।
पहले पहले तो बताओ बाप संगम युग पर आते हैं, है ना, बाप आते हैं, ये संगम युग है, वर्षा दे रहे हैं, ये बातें बुद्धि में बिठाओ। एक एक बात जब समझे तब आगे बढ़ाओ, है ना। एक एक बात बस कोर्स पूरा करने पर नहीं रहो, एक एक बात बुद्धि में बैठनी चाहिए। बहुत धैर्य से प्यार से समझाना है कि तुमको दो बाप हैं, लौकिक और पारलौकिक। पारलौकिक बाप से बेहद का वर्षा तब मिलता है जब सतो प्रधान बनते हो। बाबा कहते पारलौकिक बाप का वर्षा है ही सतयुग, लेकिन उसके लिए लायक बनना पड़ेगा। दुनिया में भी वर्षा लेने के लिए एक आयु, एक लायक पना चाहिए ना। तो बाबा कहते हैं ऐसे सतो प्रधान बनो श्रीमत पर तो वर्षा मिल जाएगा। बाप याद पड़े तो खुशी का पारा चढ़े। तुम बच्चों में बहुत गुण भर जाते हैं, हाँ, गुणों के सागर को याद करेंगे तो गुण ही भरेंगे। तुम बच्चों को बाप आकर क्वालिफिकेशन सिखलाते हैं, हेल्थ वेल्थ भी देते हैं, गुण भी सुधारते हैं, एजुकेशन भी देते हैं, जेल की सज़ाओं से भी छुड़ाते हैं, है ना। तो ऐसे बाप की श्रीमत पर तो बिल्कुल, है ना, पक्का चलना चाहिए। तुम बहुत अच्छी रीति मिनिस्टर आदि को भी समझा सकते हो। समझाना ऐसा चाहिए जो उनको पानी पानी कर देना चाहिए, बिल्कुल तीर लग जाए। तुम्हारा ज्ञान बहुत मीठा है, है ना। ज्ञान से भी सुख मिलता है, ज्ञान को सुनकर भी दिल को, कान को जैसे आराम मिलता है। प्रेम से बैठकर सुने तो प्रेम के आंसू आ जाए। हमेशा इस दृष्टि से देखो कि हम भाई को रास्ता बताते हैं, है ना। खास सेवा में ये दृष्टि जो है ये पक्की करो कि मैं आत्मा भाई, भाई को रास्ता बता रहा हूँ। बोलो हम श्रीमत पर भारत की सच्ची सेवा कर रहे हैं। भारत की सेवा में ही पैसे लगते हैं। बाबा कहते हैं दिल्ली में सेवा का घेराव डालो, विस्तार करो, है ना। बाबा तो सेवा के लिए इतनी प्रेरणा देते हैं, लेकिन बच्चे जो हैं तन मन धन लगाने से अगर कदम पीछे हटाएंगे तो सेवा कैसे होगी। परंतु अभी तक किसी को घायल किया नहीं है। घायल करने में योग बल चाहिए। योग बल से तुम विश्व के मालिक बनते हो, है ना। योग बल होगा तो बुद्धि का ताला खुलेगा, तो तन भी स्वाहा करेंगे, धन भी करेंगे और सेवा अर्थ जब लगाएंगे तो उसका मेवा भी खाएंगे भविष्य में। साथ साथ ज्ञान भी है। योग से ही तुम किसको कशिश कर सकेंगे। ज्ञान तो सुनाएंगे, लेकिन ज्ञान तलवार में जौहर होना चाहिए योग का।
अभी बच्चे भाषण भल अच्छा करते हैं, परंतु योग की कशिश कम है। हाँ, मुख्य बात है योग की। तुम बच्चे योग से अपने को पवित्र बनाते हो, तो योग बल बहुत चाहिए, है ना। योग बल बहुत चाहिए। अपना चार्ट देखो कि जितना योग बल चाहिए कि एक तो हमारे विकर्म विनाश हो, फिर अवस्था इतनी गुण स्वरूप शक्ति स्वरूप हो कि दूसरे को तीर लगे, ऐसा योग बल हमारे अंदर है। उसकी बहुत कमी है। अंदर खुशी में नाचना चाहिए, ये खुशी का डांस है, है ना। उसमें आत्मा जैसे खुशी में डांस करती है। इस ज्ञान योग में से तुम्हारे अंदर डांस होती है, है ना। मुरली भी सुनते हैं तो आत्मा देखो कैसे हिलोरे खाती है ना, डांस होती है, ज्ञान डांस है। योग में भी अलग-अलग गुण स्वरूप, शक्ति स्वरूप, अलग-अलग संबंध के अनुभव स्वरूप उसकी डांस चलती है। बाप की याद में रहते रहते तुम अशरीरी बन जाते हो। ज्ञान से अशरीरी होना, इसमें गुम होने की बात नहीं है। बुद्धि में ज्ञान चाहिए, ज्ञान के आधार से समझना है मुझ आत्मा का स्वरूप, स्वधर्म, स्वदेश, स्वपिता कौन है, और अपने को देह से न्यारी अवस्था में स्थित करना है। अब घर जाना है, फिर राजाई में आएंगे, है ना। और खास जब हम आत्म अभिमानी स्थिति में रहते तो पहली बात क्या है, लक्ष्य याद करना कि मुझ आत्मा के चौरासी जन्म पूरे हुए, अब घर जाना है। बाप ने विनाश और स्थापना का साक्षात्कार भी कराया है। ये दुनिया सारी जली पड़ी है, हम नई दुनिया के लायक बन रहे हैं, इसीलिए इस जली पड़ी दुनिया के चक्कर में नई दुनिया का भाग्य नहीं गंवाना। अब घर जाना है, इसीलिए शरीर में भी कोई ममत्व नहीं रहना चाहिए, क्योंकि शरीर भी स्वाहा हो जाएगा। इस शरीर के चक्कर में भी भाग्य नहीं गंवाना है। इस शरीर से, इस दुनिया से उपराम रहना चाहिए। सिर्फ अपने घर को और राजधानी को याद करना है। कोई भी चीज़ में आसक्ति नहीं हो। आसक्ति होती है तो बंधन का रूप ले लेती है, और बंधन वाली आत्मा उड़ान नहीं भर सकती। तेज दौड़ना चाहे तो बंधन खींचता है। विनाश भी कड़ा होने वाला है। जब विनाश होने लगेगा तो तुमको खुशी होगी, बस हम ट्रांसफ़र हुए कि हुए, है ना। दुनिया में तो विनाश का दुख होगा और हमें खुशी होगी कि अब हम एक पड़ाव पार कर अपनी नई दुनिया में जा रहे हैं। पुरानी दुनिया की कोई भी चीज़ याद आई तो फेल। बच्चों के पास कुछ है नहीं तो याद क्या आएगा, है ना। बाबा कहते पहले तो बेगर बनो, मैं आत्मा और मेरा बाबा बस, और मैंपन मेरापन हर चीज़ से निकल जाए। बेहद की सारी दुनिया से ममत्व मिट जाए, इसमें मेहनत है। भाई भाई की पक्की अवस्था भी तब रह सकती है जब देह अभिमान टूट जाए, है ना। वरना देह दिखेगी, देह का रूप रंग लिंग सब दिखेगा, है ना, जेंडर आदि सब दिखेगा। देह अभिमान में आने से कुछ न कुछ घाटा पड़ता है। देही अभिमानी होने से घाटा नहीं पड़ेगा। हम भाई को पढ़ाते हैं, है ना, वरना देखेंगे तो मेरे माँ है, पिता है, ये तो भाई है, ये तो बंधु है। लेकिन बाबा कहते हैं भाई भाई की दृष्टि कब होगी? जब देह अभिमान बिल्कुल ख़त्म हो जाए। भाई से बात करते ये पक्की टेव अर्थात आदत पड़ जाए। अगर स्कॉलरशिप लेनी है तो इतना पुरुषार्थ करना है, है ना। देखो बिना किए तो कुछ नहीं मिलेगा ना। तो बाबा कहते हैं स्कॉलरशिप लेनी है तो पुरुषार्थ तो करना पड़ेगा। जब समझाते हो तब भी याद रहे कि हम सब भाई भाई हैं, सब आत्माएं एक बाप के बच्चे हैं, सब भाइयों का बाप के वर्षे पर हक है। बहन का भी भान ना आए, है ना, शरीर के रूप से भाई बहन है वो भी भान ना आए। आत्मा, शरीरी आत्मा भाई भाई है। इसको कहा जाता है आत्म अभिमानी। आत्मा को ये शरीर मिला है, उसमें किसका नाम मेल का किसका फीमेल का पड़ता है, इनसे परे बाकी आत्मा है, है ना। तो शरीर के जेंडर में भी नहीं जाना है। सोचना चाहिए बाबा जो रास्ता बताते हैं वो बरोबर ठीक है। विचार करके देखो, देही अभिमानी स्थिति में जब बैठते हैं और ज्ञान का चिंतन करते हैं तो एकदम बैठता है कि बाबा तो ठीक कह रहे हैं। तब सारी उलझन जो देह अभिमान के कारण मन में होती है ना, वो उलझन खत्म हो, क्लैरिटी आ जाती है। यहाँ बच्चे आते ही हैं ये प्रैक्टिस करने। ट्रेन में किसको बैच पर समझा सकते हो? बैठकर एक दो से पूछो तुमको कितने बाप हैं। किसी के सामने बैठकर पूछेंगे तुमको कितने बाप हैं, तो वो भी कान ऐसे खोलकर सुनेंगे ना कि ये क्या नई बात कह रहे हैं। तो फिर उत्तर दो, ये है दूसरे का ध्यान खिंचवाने की युक्ति। फिर तुमको दो बाप है और हमको तीन, है ना। तुम्हारे को तो पारलौकिक और लौकिक का परिचय है, हमारा अलौकिक से भी संबंध है, ये बताओ। इस अलौकिक बाप द्वारा हमको वर्षा मिलता है। तुम्हारे पास फर्स्ट क्लास चीज़ है। कोई कहे इससे क्या फ़ायदा है, बोलो हमारा फ़र्ज़ है अंधों की लाठी बन रास्ता दिखाना, है ना। हमारा फ़र्ज़ है, ये बाबा ने हमें जिम्मेवारी दी है। जैसे नन सर्विस करती हैं तुम भी करो, तुमको बहुत प्रजा बनानी है, है ना। दुनिया में सन्यासी देखो, हद का सन्यास कर देते हैं फट से, हमें बेहद का सन्यास करना ही पड़े। नन सर्विस करते हैं, बाबा कहते हैं तुम नन बट वन हो, तुम्हें भी सर्विस करनी।
अपने आप को पहचानना है। जैसे उनको स्वमान है ना, हम नन हैं, हम संन्यासी हैं, हमें भी समझना है कि हम तो खुदाई खिदमतगार हैं और अपनी जिम्मेवारी संभालनी है। तो बाबा कहते ऊंच पद पाने के लिए पुरुषार्थ करना है। तुम सबको चढ़ती कला का रास्ता बताते हो। एक बाप को याद करते रहो तो भी बहुत खुशी होगी और विक्रम भी विनाश होंगे। बाप से वर्षा लेना बहुत सहज है, परंतु बहुत बच्चे गफलत करते है ना। बस गफलत के चक्कर में इतना बड़ा भाग्य थोड़ी गंवा देंगे। गफलत से सावधान। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की मीठे मीठे सिकी लधे मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार है, अंत समय में पास होने के लिए इस शरीर और दुनिया से उपराम रहना है। किसी भी चीज़ में आसक्ति नहीं रखनी है। बुद्धि में रहे कि अब हम ट्रांसफ़र हुए कि हुए। बहुत धैर्य और प्यार से सबको दो बाप का परिचय देना है। ज्ञान रत्नों से झोली भरकर दान करना है। कांटों को फूल बनाने की सेवा ज़रूर करनी है। वरदान है, बाप और सेवा में मगन रहने वाले निर्विघ्न निरंतर सेवाधारी भव। बाबा कहते जहाँ सेवा का उमंग है वहाँ अनेक बातों से सहज ही किनारा हो जाता है, है ना। जब समय श्वास और संकल्प को फ्री रखते हैं ना तो माया का द्वार बन जाते हैं। जब अपने समय श्वास संकल्प को सेवा में बिजी रखते हैं तो फिर अनेक प्रकार के विघ्नों से अपने आप किनारा हो जाता है। एक बाप और सेवा में मगन रहो तो निर्विघ्न निरंतर सेवाधारी सहज मायाजीत बन जाएंगे। समय प्रति समय सेवा की रूपरेखा बदल रही है और बदलती रहेगी। अभी आप लोगों को ज़्यादा कहना नहीं पड़ेगा, लेकिन वो स्वयं कहेंगे कि ये श्रेष्ठ कार्य है, इसलिए हमें भी सहयोगी बनाओ। लेकिन बाबा कहते इतनों का, इतनों को सहयोगी बनाकर चलाना, श्रेष्ठ कर्म का बीड़ा उठाना, वो जिम्मेवारी, वो इनिशिएटिव हमें लेना पड़ेगा। ये समय के समीपता की निशानी है। तो खूब उमंग उत्साह से सेवा करते आगे बढ़ते चलो, है ना। एक सेकेंड, एक संकल्प भी बिना सेवा के ना जाए।
स्लोगन है, संपन्नता की स्थिति में स्थित हो, प्रकृति की हलचल को चलते हुए बादलों के समान अनुभव करो। बादल ठहरते हैं क्या? बादल आते हैं और चले जाते हैं। तो बाबा कहते हैं जब हमारी स्थिति संपन्नता की होती तो परिस्थिति जो है वो बादल की तरह बिहेव करती, बिल्कुल भी टिकती नहीं, आती और चली जाती, क्योंकि हम अपनी संपन्नता की स्टेज से उस परिस्थिति में उलझते नहीं। जब उलझते नहीं तो वो जैसे आती है उतनी ही जल्दी चली जाती है। ओम शांति।